hello friends ऐइन चैंपियन मही पाव आज हम final finalize and finally keywords के difference के वारे में जाने जा रहे हैं तो जैसा कि हम देख सकते हैं final finally and finalize तिनों सुनने में एक जैसे से लगते हैं लेकिन जो इनकी working है जो इनका काम है वो एक दूसरे से एकदम different है लेकिन फिर भी हम confused हो जाते हैं इन तिनों को लेकर इसलिए हम आज इन तिनों को एक साथ इन तिनों के difference के बारे में जानेंगे कि क्या-क्या ये काम करते हैं और क्या इन में difference है इनके नाम के इलावा इन में कोई भी similarity नहीं है ये सबी एकदम differently काम करते हैं और अलग लग जगहें पर काम करते हैं तो सबसे पहले पताती है final keyword की जैसा कि हम जानते है final keyword किसलिए use होता है final keyword हम किसी भी class या फिर किसी भी method को final declare करना जाते है है is used to make any class or method final किसी भी class या method को हम final बना रहाते है final से मतलब क्या है हमारा जो final class होती है final class can't be inherited जो हमारी final class हम उसे inheritance के लिए यूज नहीं कर सकते हैं okay and then final method जो final method होता है वो हमारी derived class के अंदर हम उसे override नहीं कर सकते तो यह होता है final method and final class तो जो final keyword जो होता है हम किसी भी class के पहले या फिर किसी भी method से पहले लिखते हैं ताकि हम उस class को या फिर उस method को final बना सकें okay तो अब हम जान चुके हैं final के बारे में now finalize and finally जो finalize होता है वो java के अंदर as a destructor work करता है जब भी हम finalize use करेंगे तो वो as a destructor काम करेगा and last आता है finally finally जो block होता है वो exception handling के अंदर हो जाता है exception handling के अंदर हम catch block के बाद finally block create करते हैं जिससे क्या होता है अगर exception आई तो भी वो execute होगा अगर exception नहीं आएगी तो भी वो execute होगा okay तो यह है finally हम कुछ ऐसी statements होती है हम चाहते ही है कि वो execute हो चाहे exception आए चाहे ना आए तो उनको हम finally block में रखते हैं okay तो यह है difference इन तिनों के बीच में final finalize and finally final क्या करता है class और method को final बनाता है finalize destructor की तरहें काम करता है and finally exception handling में काम आता है okay तो यह है difference among final finalize and finally thank you very much